टीवी पर रामायण देखकर रावण मतलब अरविंद त्रिवेदी बहुत भावुक हुए। क्या? तुझे कैसे पता? हेलो ऐप से। देख, ये है हेलो ऐप। जैसे ही आप हेलो ऐप डाउनलोड करते हो, ऊपर सर्च बार में हेलो ट्रेंड्स मिलेगा, जिसमें सभी ट्रेंडिंग न्यूज़, वीडियोस, आर्टिकल्स मिलेंगे। उससे आप डे टू डे इन्फॉर्मेशन से अपडेट रख सकते हैं। ये तो बहुत अच्छा ऐप है। मैं अभी डाउनलोड करके खुद को अपडेट करती हूँ। सास बनी डंडे वाली भूत। शिखा की नई नई शादी हुई थी। उसका मायका और ससुराल दोनों कानपुर में ही थे, इसलिए उससे मिलने उसके भाई अक्सर आते जाते रहते थे। ये बात शिखा की सास मीना को बिल्कुल पसंद नहीं थी। मम्मी जी, आज राहुल भैया आ रहे हैं।
कौन? तेरे चाचा का लड़का?
<laughs> जी मम्मी जी।
अरे पर वो तो दिल्ली में रहता है ना।
हाँ मम्मी जी, उन्हें कल सुबह दिल्ली के लिए निकलना है, तो वो आज मुझसे मिलते हुए कल सुबह यहीं से निकल जाएंगे।
<laughs> हमने तो धर्मशाला खोल रखी है ना।
कुछ कहा क्या मम्मी जी?
मैंने कहा हाँ हाँ, आने दे तेरे भैया को, जमकर खातिरदारी करेंगे। अब तो कुछ करना ही पड़ेगा, इससे पहले कि मेरा घर धर्मशाला बन जाए। ये कैसी बातें कर रही हो मीना? सच ही तो कह रही हूँ, अभी इसकी शादी को साल भर भी नहीं हुआ और आए दिन इसके घर वाले आ धमकते हैं। अरे तो क्या हुआ, वो इसी शहर में रहते हैं तो हाल चाल लेने आ जाते हैं। इस बार मैं उनका हाल और चाल दोनों ही बिगाड़ दूंगी। अब बहुत हो गया जी। अरे ये कैसी बातें कर रही हो, हे भगवान, बस आप तो देखते जाइए।
शाम को राहुल आता है।
नमस्ते आंटी, कैसे हैं आप लोग?
हम लोग तो ठीक है, तुम कैसे हो बेटा?
<laughs> मैं भी अच्छा ही हूँ आंटी।
बस आज रात के बाद नहीं रहोगे।
चलिए भैया, मैं आपको हमारा घर दिखाती हूँ। रात में खाने के टेबल पर
शिखा, रोहित कहीं दिखाई नहीं दे रहा।
<laughs> जी भैया, वो ऑफिस के काम से बाहर गए हैं, कल शाम तक आएंगे।
अच्छा अच्छा।
बेटा, क्या तुम भूत प्रेत में मानते हो?
<laughs> नहीं नहीं आंटी जी, पर अचानक आपको ये ख्याल कहाँ से आ गया?
पता नहीं क्यों, कभी कभी मुझे लगता है जैसे रात के समय बैठक में कोई घूमता रहता है।
ये आप क्या कह रही हैं मम्मी जी?
हाँ, तुम लोग घबरा ना जाओ, इसलिए मैंने आज तक इस बारे में कुछ नहीं कहा।
<laughs> ये आपका वहम होगा आंटी जी, ऐसा कुछ नहीं होता।
हो सकता है। चलो अब मेरा सोने का टाइम हो गया है तो चलती हूँ मैं। शिखा बेटा, राहुल के सोने की व्यवस्था वहीं दीवान पर कर देना।
जी पापा जी।
अब चलिए भी।
अच्छा, तो बैठक में सोने वाले हैं साहबजादे। क्या बड़बड़ा रही हो? अ, अ, कुछ नहीं, आप सो जाइए।
मीना और महेश के सोने के बाद शिखा और राहुल आपस में बात कर रहे होते हैं, तभी डोरबेल बजती है। अरे आप!
सरप्राइज़! काम जल्दी खत्म हो गया तो मैं आज ही चला आया।
ये तो बहुत अच्छा किया। देखिए राहुल भैया भी आए हुए हैं, आप दोनों का मिलना भी हो जाएगा।
कैसे हो रोहित?
मैं तो ठीक हूँ भैया। शिखा, मैं भी आज यहीं सो जाता हूँ, राहुल भैया से बातचीत भी हो जाएगी।
<laughs> अच्छा अच्छा ठीक है।
मीना आधी रात को उठती है, कंबल मुंह से पैर तक ओढ़ के डंडा लेके बैठक में आती है और देखती है दीवान पर चादर ओढ़े कोई लेटा हुआ है।
देखो तो कैसे मजे से सो रहा है बहन के ससुराल में।
मीना ताबड़तोड़ चार पांच डंडे मार देती है।
अरे मर गया, अरे बचाओ बचाओ, कौन है?
मीना जल्दी से अपने कमरे में भाग जाती है।
हे भगवान, ये मैंने क्या किया? ये रोहित कहाँ से आ गया? लगता है ये नालायक राहुल मेहमानों वाले कमरे में सो गया होगा। आज तो इसकी खैर नहीं।
उधर बैठक में,
अरे क्या हुआ रोहित? मैं बाथरूम में था, तुम्हारे चिल्लाने की आवाज सुनी।
पता है भैया, मैं सो रहा था, अचानक से कोई आकर मुझे डंडे मारने लगा।
<laughs> ये क्या कह रहे हो? लगता है तुम भी आंटी की तरह भूत प्रेत में मानते हो।
नहीं नहीं भैया, सच में कोई आया था। मैं तो जा रहा हूँ मेहमानों वाले कमरे में सोने के लिए। इस समय अपने रूम में जाऊंगा तो शिखा की नींद खराब हो जाएगी।
<laughs> ठीक है भाई, जाओ तुम जहाँ तुम्हारा भूत डंडा लेके ना आ सके।
थोड़ी देर बाद मीना कंबल ओढ़ के डंडा लेकर मेहमानों वाले कमरे में पहुंच जाती है। वो बिस्तर पर सोए रोहित को फिर डंडों से मारने लगती है।
अरे मर गया, अरे मर गया।
तू भूत प्रेत में नहीं मानता ना, ये ले अब डंडे खा।
हैं? ये तो माँ की आवाज है।
रोहित कंबल खींच देता है।
बेटा तू?
अरे ये क्या कर रही हो माँ? मार मार के मेरा भरता बना दिया आपने।
माफ कर दे मेरे लाल, मैंने तो तुझे ही मार मार के लाल कर दिया। मैं तो उस राहुल के बच्चे को सबक सिखाना चाहती थी।
राहुल भैया को?
हाँ बेटा, मुझे लगा अगर उसे डंडे मारूंगी तो शिखा के मायके वाले यहाँ आना छोड़ देंगे।
हे भगवान, माँ, ये घर शिखा का भी है, उसके घर वाले जब चाहे आ सकते हैं।
हाँ बेटा, आज मुझे भगवान का इशारा समझ में आ गया। मैं कितना गलत करने चली थी और अपने ही बेटे को चोट पहुंचा दी।
अब चुपचाप जाके सो जाओ माँ, और किसी को कुछ बताने की जरूरत भी नहीं है। शिक्षा, दूसरों का बुरा चाहने वालों के साथ भी बुरा ही होता है।